एक साल पहले तक कहा जाता था कि hamas के लड़ाके सिर पर कफन बांधकर चलते हैं। कहा जाता था कि hezbollah के पचास हजार लड़ाकों ने इजराइल पर हमला बोल दिया तो इजराइल रोक नहीं पाएगा। लेकिन पिछले एक साल में इजराइल ने इस कहावत को बदल कर रख दिया है। hamas और hezbollah के नाम से इजराइल को डराने वाले अब खुद खौफ के साये में जी रहे हैं। hamas और hezbollah की बात तो छोड़िए, इन दोनों आतंकी संगठनों के पालने पोसने वाला ईरान खुद इजराइल के नाम से खौफ में है। अपने दो दो चीफ की हत्या के बाद अब hamas ने तय किया है कि संगठन के नए मुखिया की पहचान दुनिया में छिपाकर रखी जाएगी, क्योंकि इजराइल ने पहले hamas चीफ ismail haniyeh को जहन्नुम पहुंचाया। इसके ढाई महीने बाद hamas के नए चीफ yahya sinwar को भी उसी के पास भेज दिया। इसके बाद hamas के नए चीफ की रेस में कई नाम सामने आए, जिसमें Khalil al-Hayya, Khaled Meshal, Musa Abu Marzouk, Zaher Jabarin, Mohammed Ismail Darwish इस पद के प्रमुख दावेदार माने गए। इन पांचों में से एक को संगठन का सरगना चुनने का फैसला करने से पहले hamas ने एक बड़ा फैसला किया कि इस बार वो अपने नए चीफ का नाम सीक्रेट रखेंगे, ताकि इजराइल को यह पता ही ना चल पाए कि hamas का नया चीफ कौन है, जिससे कि इजराइल उसे मारने के पीछे ना पड़े और hamas का नया चीफ संगठन को फिर से जिंदा करने की कोशिश करे। इसी खौफ में ईरान का दूसरा प्रॉक्सी hezbollah भी जी रहा है। इजराइल ने एक हफ्ते के भीतर hezbollah के तीन नए चीफ को मार गिराया, जिससे hezbollah ब्रिगेड भीतर तक खौफ से भर गई है। 27 सितंबर को hezbollah चीफ हसन नसरल्लाह मारा गया। उसके 24 घंटे के भीतर ही यानी 28 सितंबर को hezbollah का नया चीफ खलील यासीन मारा गया। उसके छह दिन बाद 3 अक्टूबर को hezbollah के तीसरे नए चीफ हाशिम सफीद्दीन को भी इजराइल ने मार गिराया। इसीलिए hezbollah के नए चीफ शेख नईम कासिम को अब यह डर सताने लगा है कि ना जाने कब उसके ऊपर भी इजराइल का बंकर बस्टर बम गिर जाए और उसके चीथड़े उड़ जाएं। बताया जा रहा है कि इसी डर से नईम कासिम ने lebanon छोड़ दिया है। दावा किया जा रहा है कि कासिम ने lebanon छोड़कर फिलहाल ईरान की राजधानी तेहरान में पनाह ली है। इजरायली न्यूज वेबसाइट यरूशलेम पोस्ट ने अमीराती वेबसाइट अरब news के हवाले से दावा किया है। रिपोर्ट कहती है कि hezbollah नेता नईम कासिम को डर है कि नसरल्लाह की तरह उसको भी टारगेट करते हुए इजराइल हमला कर सकता है। इसीलिए कासिम ने ठिकाना बदल दिया और अब वो lebanon की बजाय ईरान में रहना ज्यादा सुरक्षित समझ रहा है। hamas और hezbollah का नामो निशान मिटाने की कसम खा चुके इजराइल ने एक दिन पहले hezbollah की आर्थिक कमर तोड़कर रख दी है। Bureau report, news 18।
ईरान ने इजराइल पर जो हमला किया उसके बाद इजराइल बदला लेने की तैयारी में लगा है। उधर hezbollah को पूरी तरह से ड्रेन आउट कहें या फिर न्यूट्रलाइज कहें, इसे करने के लिए lebanon पर आईडीएफ अपनी कार्रवाई को लगातार अंजाम दे रहा है। आज की अगर बात की जाए तो 160 रॉकेट दागे गए हैं lebanon में आईडीएफ यानी कि इजराइल की तरफ से।
फिर ड्रोन अटैक से भी हमला हो रहा है और रॉकेट से भी हमला हो रहा है। खुद benjamin netanyahu ये कह चुके हैं कि इजराइल सात मोर्चे पर लड़ाई लड़ रहा है। एक तरफ hamas है, दूसरी तरफ हूती हैं, फिर hezbollah है lebanon में, इराक में मौजूद मिलिशिया के गुट हैं और उनके जरिए प्रॉक्सी वॉर लड़ रहा ईरान भी है। लेकिन अब नेतन्याहू या कहें कि इजराइल के सामने युद्ध का एक और मोर्चा खुल गया ऐसा लगता है, और वो है भेदियों से निपटने का। दरअसल टेलीग्राम पर हाल में एक सीक्रेट प्लान लीक हुआ। ये प्लान इजराइल की तरफ से ईरान पर लिए जाने वाले एक्शन से जुड़ा हुआ था। अब ये प्लान क्या था? क्या इजराइल ने कोई प्लान दूसरे देशों से साझा किया या फिर बात कुछ और है? इसे यहां समझना बेहद अहम हो जाता है, क्योंकि ये टॉप सीक्रेट अमेरिकी इंफॉर्मेशन थी जो अमेरिकी खुफिया एजेंसियों की तरफ से तैयार की गई थी और इसीलिए ही अमेरिका में अब हड़कंप मचा हुआ है। इतना हड़कंप मचा है कि पूछिए मत। इस मामले से जुड़े या कहें परिचित लोगों में से एक ने दस्तावेजों की पुष्टि करने की भी बात कही है। उधर सीएनएन ने एक अमेरिकी अधिकारी से बात की जो इसे बेहद ज्यादा चिंताजनक बता रहे हैं। सबसे बड़ी बात तो यह है कि दस्तावेजों में टॉप सीक्रेट दिखाया गया, यानी कि ऐसे निशान इस पर बने हुए थे जो या तो अमेरिका या फिर उसके फाइव आईज के पास ही होने चाहिए। अब फाइव आईज कौन है यह जानना जरूरी है। इसमें अमेरिका के अलावा ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड और ब्रिटेन आते हैं। अब सवाल यह है कि लीक डॉक्यूमेंट्स जो हैं उसमें ऐसा है क्या? तो इन दस्तावेजों में ईरान के खिलाफ हमले के लिए इजराइल की तैयारियों की जानकारी है। एक दस्तावेज में कहा गया कि योजनाओं में इजराइल के द्वारा गोला बारूद को इधर उधर ले जाना शामिल है। एक अन्य दस्तावेज के बारे में बताया गया कि इसे राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसी से हासिल किया गया है। इसमें हवा से सतह पर मार करने वाली मिसाइलों से जुड़े इजरायली वायुसेना के अभ्यास की रूपरेखा तक दी गई है। अब अमेरिका हैरान और परेशान दोनों है इस बात को लेकर कि ये जो दस्तावेज हैं इन तक किसकी पहुंच थी। हालांकि अभी ऑफिशियली इसके बारे में कुछ भी बताया नहीं जा रहा है, लेकिन एक बात तो तय है कि यह मामला अब बहुत भारी नतीजे ला सकता है, जंग का रुख भी बदल सकता है। वैसे यह भी हो सकता है कि ये किसी वॉर टैक्टिक्स का नतीजा हो या हिस्सा हो, लेकिन अगर इसमें कोई सच्चाई है तो जाहिर है इसे कोई मानने के लिए सामने शायद ही आएगा। इसके बाद भी क्या होगा ये बड़ा दिलचस्प रहने वाला है, क्योंकि इजराइल जिसे अमेरिका का फुल सपोर्ट हासिल बताया जाता है, उसी के सबसे सुरक्षित माने जाने वाले पेंटागन से रिपोर्ट लीक हो जाना और कथित रूप से वो रिपोर्ट जो अमेरिकी खुफिया एजेंसी ने इजराइल की ईरान पर हमले की तैयारी को लेकर तैयार की थी, इसके मायने बहुत ज्यादा गहरे हैं और ये एक प्रकार से दोनों के बीच आपसी भरोसे में बड़ी दरार के रूप में भी देखा जा सकता है।
लीक दस्तावेजों में बताया गया कि 8 से 16 अक्टूबर के बीच इजराइल की तीनों सेनाओं ने फाइनल ड्रिल की। आखिरी चरण में एयरबोर्न वार्निंग और कंट्रोल सिस्टम वाले विमानों और लड़ाकू जेट के साथ ड्रिल की गई, जिसमें बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन को शामिल किया गया था। इतना ही नहीं, हवाई हमले के साथ जमीनी हमले की भी पूरी तैयारी कर ली गई थी। और तो और प्रॉक्सी वॉर के लिए भी सोशल फोर्स तैयार की गई, ये स्पेशल फोर्स बताई गई और भी बहुत कुछ इस रिपोर्ट में बताया गया। लेकिन एक अलग एंगल में इसमें नजर आता है और वो है अमेरिका में होने वाले चुनाव, जो बहुत जल्द होंगे। तो क्या ये माना जाए कि इस रिपोर्ट को लीक करने के पीछे वहां होने वाले चुनाव एक बड़ा कारण हो सकते हैं? और अगर ये रिपोर्ट लीक होती है तो जाहिर है इससे बाइडन प्रशासन पर भी इजरायली भरोसे के डगमगाने का खतरा पैदा होता है। हालांकि असल बात अभी सामने नहीं आ पाई। अमेरिका से खबर तो यही है कि इसमें अमेरिका चिंता में है और इसकी जांच करा रहा है, यानी कि दस्तावेजों के सच होने या फिर फर्जी होने जैसी कोई बात अभी सामने नहीं आई है। ना इसे कबूला जा रहा है, ना इससे इनकार किया जा रहा है। उधर नेतन्याहू के घर पर hezbollah की तरफ से ड्रोन हमले किए गए और उसने यह साबित कर दिया कि भले ही hezbollah के कमांडर्स को ढेर कर दिया गया हो, लेकिन उसके पास लड़ने की ताकत और स्ट्रेटजी दोनों मौजूद है। हालांकि तीन में से दो ड्रोन गिरा दिए गए, लेकिन एक ड्रोन नेतन्याहू के घर पर हमला करने में कामयाब रहा। तो क्या ये एक बड़ा सिक्योरिटी लीकेज नहीं है? यानी कि जिस समस्या की बात इजराइल के लिए की जा रही है वो यही है कि उसके सात मोर्चे पर नहीं बल्कि इससे ज्यादा मोर्चों पर जंग चल रही है। लेकिन दिलचस्प बात क्या है? दिलचस्प बात यह भी है कि नेतन्याहू ने इस हमले के बाद वार्निंग hezbollah को जारी कर दी है और साफ तौर पर कह दिया है कि उसने ऐसा करके बिल्कुल अच्छा नहीं किया और इसके नतीजे उसे भुगतने पड़ेंगे आने वाले दिनों में। हालांकि इससे यह साफ हो गया है कि इजराइल कई मोर्चों पर, सात से ज्यादा मोर्चों पर जंग लड़ रहा है और फर्क इतना है कि इजराइल को इसकी खबर अभी-अभी लगी है, जबकि दूसरी तरफ रूस ने यह साफ कर दिया है कि अगर इजराइल की तरफ से ईरान पर हमला होता है तो अमेरिका भी इसमें शामिल होगा और अगर शामिल होता है तो रूस भी ईरान के साथ मैदान में खड़ा मिलेगा, जबकि नाटो देश तुर्की भी ईरान के साथ खड़ा हुआ नजर आ रहा है। तो एक नया सीनेरियो मिडिल ईस्ट में फिर से बनता हुआ दिख रहा है। हालांकि इस बीच चर्चा उस सुरंग वाले वीडियो की हो रही है जिसमें yahya sinwar अपने परिवार के साथ नजर आ रहा है। सिनवार, जिसे खान यूनुस का कसाई कहा जाता था, उसे इजराइल की डिफेंस फोर्स ने मार गिराने का दावा किया और बताया गया कि जो वीडियो सामने आया वो उसके कुछ देर पहले का है जब उसे मार गिराया गया।
आईडीएफ ने ही इसे जारी किया, जिसमें सिनवार अपनी बीवी और बच्ची के साथ नजर आ रहा है। खबर तो यह भी मिल रही है कि सिनवार की डेड बॉडी का सौदा अब आईडीएफ hamas के चंगुल में फंसे इजरायली बंधकों को छुड़ाने के लिए कर रही है, क्योंकि जानकारी के मुताबिक hamas चीफ की मजार उसकी तरफ के लोग बनाना चाहते हैं और इसके बदले बंधकों को रिहा कराने की कोशिश में आईडीएफ लगी हुई है।